राहु-केतु राहु-केतु के गोचर की वजह से चार राशि वालों पर अगला साल भारी साबित होने वाला है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक वर्ष 2023 में राहु मीन राशि में और केतु कन्या राशि में रहेंगे। उनके इस गोचर की वजह से चार राशियों पर नौकरी, कारोबार और सेहत से जुड़ी बड़ी परेशानियां आने वाली हैं। लिहाजा उन्हें अगले साल काफी सतर्क रहने की जरूरत है। आइए जानते हैं कि वे चार राशियां कौन सी हैं। मेष राशि, नए वर्ष horoscope फॉर ईयर 2023 में आपका बजट बिगड़ा रहेगा। आपकी आमदनी तो बढ़ेगी लेकिन खर्चे उससे ज्यादा बढ़ जाएंगे, जिसके चलते आप आर्थिक तंगी का सामना कर सकते हैं। लाइफ पार्टनर के साथ आपका तनाव हो सकता है और रिश्तों में दरार आ सकती है। आप जिस जगह निवेश करेंगे उसके डूबने की आशंका रहेगी। कई जगह अनावश्यक भागदौड़ करनी पड़ सकती है। वृष राशि, इस राशि के लोगों को कामधंधे के सिलसिले में घर से दूर लंबी लंबी यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, जिससे परिवार के साथ उनकी दूरी बढ़ेगी और सब लोग इस गैप को अनुभव करेंगे। अगले साल horoscope फॉर ईयर 2023 आपके सामने अचानक कई ऐसे काम आ जाएंगे जिन्हें करने में आपका सारा पैसा खर्च हो जाएगा। ऐसे में आर्थिक स्थिति खराब हो सकती है, लिहाजा पहले से ही अनिश्चितताओं का आकलन कर आगे बढ़ना ठीक रहेगा। कन्या राशि, ज्योतिष के अनुसार अगला साल horoscope फॉर ईयर 2023 आपके लिए जद्दोजहद वाला साबित हो सकता है। आपको कारोबार में मुनाफा बढ़ाने के लिए काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नौकरी में भी प्रमोशन और इंक्रीमेंट काफी कम होगा। कार्यस्थल पर सहकर्मियों के साथ आपका विवाद हो सकता है। आपकी सेहत भी खराब हो सकती है। मीन राशि, प्रतियोगी परीक्षा में जुटे युवाओं को असफलता हाथ लग सकती है, जिससे उनकी एकाग्रता भंग हो सकती है। दोस्तों रिश्तेदारों के साथ आपके संबंधों में दरार आ सकती है। आपके खर्चे बढ़ जाएंगे और आप कर्ज के जाल में फंस सकते हैं। कारोबारी वर्ग के लोगों को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। आपके कई फैसले गलत साबित हो सकते हैं। आपको हमारी दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। आपका कोई भी सवाल हो तो हमसे पूछिए, आपके सवालों का जवाब देने में हमें खुशी होगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपके प्रिय भी लाभ उठा सके। मिलते हैं अगली रोचक जानकारी के साथ बहुत जल्दी। शुक्रिया।